नमस्कार आप देख रहे हैं फबर जगत मंड़ा पे सचकर बैठी रहे गई दुल्हन नहीं आये बारात फरेभी निकला दूल्हा सच्चाई सुनकर सदमे में आये परिवार शादी का बंधन जहां दो परिवारों को जोड़ता है तो वहीं दूसरी और शादी को लेकर अलग-अलग रिष्टे वालों की अलग-अलग जिम्मेदारी भी होती है भले ही लड़की पक्ष में थोड़ा गम जलगता है लेकिन जीवन साती मिलने की खुशिया ज्यादा बड़ी बन जाती है लेकिन कौसांबी में एक परिवार की या खुशिया शादी के कुछ देर पहले ही सदमे में बदल गई कौसांबी के थाना छेतर सैनी के मोचारा गाउं में उदै सिंग की बेटी की शादी अजुआ के रहने वाले वीर सिंग से थी बारात के स्वागत की पुरी तयारी हो चुकी थी मेहमानों की आवभगत हो रही थी दुलहन की सहलियों ने दुलहन को सजा कर तयार कर दिया था इतना ही नहीं मंड़प पित तयार था उसमें पंडी जी भी मंत्रों उचारण करना शुरू कर चुके थे मौहौल बना हुआ था जन्वासी में महमान खाना खा रहे थे तभी अचानक पता चला की बारात नहीं आएगी बारात नहीं आने की खबर ने गाउं में हलचल पैदा कर दी फोन पर बात करने पर पता चला की वीर सिंग पहले ही किसी दूसरे के साथ भाग कर शादी रचा चुका है लेकिन बिरादरी की ना होने की वज़ा से उसके साथ नहीं रहती थी लेकिन शादी की खबर सुनते ही वह वीर सिंग के घर अधिकार के साथ बहुत चुकी है परिवार का होसला बढ़ाते दिखे वहिंदुल्हन ने सहारा समय के माध्यम से प्रदेश के मुखिया से मांगी की वीर सिंग जैसे परेवी लोगों को साजा मिलने चाहिए ताकि उनके परिवार की तरह दूसरे परिवार धोके का शिकार ना हो सके खबर जगत के लिए एलन स कि इनकी ऊणी कि और रिपोर से आज मेरी शादिी थी कि मेरे मेरे भर पे सब लोग पूरी तयारिया किया था और वरात नहीं आई इसलिए नहीं आई वो लड़का दूसरी साधिकर रखा इस तरीके से उसने मुझे धोखा दिया है कि मुझे धोखा दिया है और किसी लड़की के साथ ऐसा नहीं होना चाहिए उसको मुखमंत्री जीसे मैं निवेदन करती हूँ कि मुझे उसको सजा मिले साथ घटना ये हुई कि मेरे लड़की की आज बरात आनी थी तो बरात नहीं आई है सब रिष्टेदार आ गया है खाना खा चुके हैं और पता चला हमें कि बरात नहीं आएगी क्यों नहीं आएगी बरात पता चला हमें कि दूसरी लड़की के साथ साथ किया है कर लिया है इसकी शिकाइद अपने किसी को दिया है पुलिस को दे दिया है पुलिस को दे दिया है क्या नाम है अपका उदय सिंग क्या है अप लड़के लिए पीता जी